So what is up, what is up guys, welcome to the channel. आज आपने टॉपिक तो देख ही लिया होगा, थोड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक हम जो है यहाँ पे लेने वाले हैं गाइस। एंड ये टॉपिक जो है ये है डाउज के ऊपर, डी ए ओ, जो कि क्रिप्टो में अगर आप हो तो आपने काफ़ी बार यहाँ सुना होगा, ये डाओ वो डाओ, ऐसा डाओ वैसा डाओ। और आप में से काफ़ी सारे लोगों ने जो है कमेंट में पूछा कि यार ये डाओ का चक्कर क्या है, समझाओ, इतनी भसड़ क्यों मची है कि डाओ, सब लोग डाओ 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 कर रहे हैं, है, है क्या। तो आज जो मैं है एक ये टॉपिक एक्सप्लोर करना चाहता हूँ, प्लस मैं मेरी हेल्प करने के लिए यहाँ पे सत्ताईस फेब को आया हुआ कॉइन टेलीग्राफ का आर्टिकल, जो इवन या Evan Luthra, also an investor in a many in many crypto projects actually, उनके थ्रू ये आर्टिकल यहाँ पे निकल कर आ रहा है। इन्वेस्टर एडवाइज़र वो रहे हैं। तो डाओ की गाइस अगर बात करें यहाँ पे तो बहुत ही एक्चुअली देखा जाए तो फंडा ना डाओ का बहुत आ, सीधा साधा सा है। तो डाओ को जो है यहाँ पे बोलते हैं डिसेंट्रलाइज्ड ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन। अब डिसेंट्रलाइज्ड ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन का मतलब क्या है, यहाँ पे कंपनीज होती हैं गाइस, उसका सेंट्रलाइज्ड लीडरशिप होती है। एक लोग, एक बंदा, दो बंदा, तीन चार बंदे या मे बी दस बंदे जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं, सब चीज़ों को वहाँ पे उस कंपनी में लीड करते हैं। जब उसको हम डिसेंट्रलाइज कर दे तो एक कोई बंदा लीड कर रहा है या दो लोग कोई लीड कर रहे हैं, वो यहाँ से चीज़ निकल जाती है। ये हो गई पहली बात। दूसरा, इससे बेसिकली क्या हो गया, डिसेंट्रलाइज हो गया। अब दूसरा ऑटोनोमस की अगर अपन बात करें तो ऑटोनोमस का फ़ायदा ये होता है कि वो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड है, तो यहाँ पे उसको चलाने के लिए हम लोगों को बहुत सारी चीज़ों की जो है ज़रूरत नहीं पड़ती, वो अपने आप ही यहाँ पे रन होता है। तो जो गवर्नेंस की एंगल से अगर हम देखें, ये बहुत ही ज़्यादा तगड़ा एक तरीका है चीज़ें चलाने का, प्रोजेक्ट चलाने का, कंपनियाँ चलाने का। तो यहाँ पे डाओ के अंदर जो है कैसे काम होता है, तो डाओ में आप सोचो यार, जब कंपनीज की बात करें, यहाँ पे इन्होंने बहुत अच्छा एग्जाम्पल दिया है कि क्या आप अपने करंट ऑर्गेनाइजेशन या करंट कंपनी के बारे में कुछ चेंज करना चाहते हैं, लीडरशिप चेंज करना चाहते हैं, स्ट्रक्चर चेंज करना चाहते हैं, पेमेंट चेंज करना चाहते हैं। मतलब अगर मैं मेरी कंपनी का एक छोटा सा एम्प्लॉई हूँ, कंपनी में है दस हज़ार लोग, तो मैं यहाँ पे बोल नहीं सकता किसी को सी ई ओ चेंज कर दो कंपनी का, पर अगर वो एक डाओ है तो मैं बोल सकता हूँ, मैं एक प्रपोजल बना सकता हूँ, उसको सबमिट कर सकता हूँ कि इस कंपनी का, हमारी कंपनी का सी ई ओ चेंज करके ये बंदा होना चाहिए। अब फिर वो पूरी की पूरी जो कंपनी है उसमें दस हज़ार लोग हैं जो भी उस डाओ के गवर्नेंस टोकन्स होल्ड करते हैं, वो वहाँ पे वोट कर सकते हैं कि ये ऐसा करो, ये वैसा करो। जिसको अभी प्रिंसिपल एजेंट प्रॉब्लम कैसा होता है कि देखो जैसे जैसे लोगों की गिनती जो बढ़ती है, वो जो प्रिंसिपल है वो यहाँ पे ये एक चीज़ चाहता है, प्रिंसिपल मतलब जो मेन बंदा है, मान लो वो एक चीज़ यहाँ चाहता है। अब ये मेन बंदा जो है वो एक चीज़ चाहता है, वो जिसको काम डेलीगेट करता है वो दूसरी चीज़ चाहता है, तो वो इसको कुछ बोल नहीं सकता क्योंकि ये इसको नौकरी पे रख रहा है। अब पर हो सकता है ये सही डिसीजन ना ले रहा हो, तो यहाँ पे थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आने लगता है, क्योंकि इसको अपनी नौकरी प्यारी है, इसको अपनी नौकरी प्यारी है, तो यहाँ पे कंपनी किसको प्यारी है, किसी को नहीं, तो यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आने का चांस होता है। तो यहाँ से क्या होता है कि दोनों पार्टीज जो हैं वो कुछ तरह की एक सेल्फिश डिसीजंस यहाँ पे लेते हैं, जिससे कंपनी के लिए बेस्ट, कंपनी के बेस्ट हित में वो डिसीजन नहीं होते। तो dao जो है वो ये प्रॉब्लम को फिक्स कर देते हैं एक ट्रस्टलेस सिस्टम को बना के, जिसकी जिस जिसका मेन काम आता है जब सेंट्रलाइज्ड लीडरशिप के बिना चीज़ें यहाँ पे चलनी चल पड़ जाती हैं। Now of course कुछ क्राइटेरियाज की यहाँ पे बात की है कि ये जो गवर्निंग रूल्स हैं और ये पूरी की जो पूरी पॉलिसीज़ हैं, पहले क्या होगा, कोई कुछ चेंज करना चाहता है क्या होगा, कितने लोगों का वोट, कितने परसेंट लोगों का वोट जो है पॉजिटिव आना चाहिए, कितने लोगों का नो आना चाहिए, ये सब पहले ही डिसाइड होके स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट पे बन के ब्लॉकचेन पे होना चाहिए। इसकी वजह से यहाँ पे कुछ भी एक फाइनल डिसीजन वगैरह किसी एक बंदे के हाथ में नहीं आएगा, वो अपने आप एग्जीक्यूट हो जाएगा। तब वो बंदा कौन है, काला है, गोरा है, इंडियन है, बाहर का है, अमेरिकन है, कोई भी है, कैसा भी है, छः फुट का है या चार फुट का है, फ़र्क नहीं पड़ता। उसका डिसीजन, उसने जो भी बोला वो वहाँ पे इक्वल अमाउंट में लिया जाएगा, बेस्ड ऑन ऑफ कोर्स उनके पास टोकन कितने और वो सारी चीज़ें यहाँ पे कितनी है। हिस्ट्री में मैं नहीं जाऊँगा। तो dao का ये है कि यहाँ पे स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट इन्वॉल्व होते हैं, सेट ऑफ रूल जो है सारे के सारे मेंबर्स को पता होते हैं, और ये जो टोकन है यहाँ पे वो स्पेंड किया जा सकता है सिस्टम के अंदर ना। यहाँ पे फ़ायदा तो आपको पता ही है कि बहुत सारी ट्रांसपेरेंसी आ सकती है, आप समझ ही गए होगे इसमें। इसमें अगर आपको इनोवेशंस को एक्सेप्ट करना है, मतलब नए आइडियाज़ को एक्सेप्ट करना है, यहाँ पे ऐसा नहीं लगेगा मैं मेरे बॉस को बताऊंगा, फिर वो किसी और के बॉस को बताएगा, फिर तीसरे बॉस को बताएगा, फिर चौथे को बताएगा, पांचवें को बताएगा, फिर क्रेडिट उस लेवल वाला बंदा ले जाएगा और जिसने एक्चुअल आइडिया दिया था वो बेचारा कहीं पे गुम जाएगा। ये सब चक्कर यहाँ पे फिर नहीं पड़ता है। तो ये काफ़ी अच्छा एक पॉजिटिव चीज़ हो जाती है। अब बात करो dao की कि यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है। dao में सब इन्वॉल्व होने चाहिए। This is a very interesting problem. अगर आप कंपनीज में हो तो आपको पता है कि यहाँ पे क्या होता है कि स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट में जब सब लोग इन्वॉल्व हैं तो यहाँ पे कहीं कुछ ना कुछ किसी एक बंदे की वजह से, गड़बड़ की वजह से कुछ नई चीज़ इंट्रोड्यूस हो सकती है, थोड़ा चीज़ें भी स्लो हो सकती हैं, राइट। अगर वोटिंग हो रही है, कोई लोग नहीं आए, नहीं एक्टिव हुए, तो यहाँ पे चीज़ें थोड़ी सी स्लो हो सकती हैं। जो डिसेंट्रलाइज सिस्टम्स हैं वो कंपैरेटिवली थोड़े स्लो हो जाते हैं कभी कभी। लीगल टेरेन की जहाँ तक बात की जाएगा तो वो जोग्राफिकल एरियाज़ का थोड़ा सा यहाँ पे इशू आता है, क्योंकि देखो हर कंपनी अपने एक कंट्री के लॉज और रेगुलेशंस के अंडर काम करती है, पर dao जो है वो इंटरनेशनल है क्योंकि कोई भी बॉर्डर नहीं है, तो यहाँ पे थोड़ा सा इशू हो सकता है, स्पेशली अगर लॉ सूट हो रहे हैं तो मल्टीपल कंट्रीज़ के थ्रू यहाँ पे लॉ सूट का आएगा, कैसे डील होगा, वो सब चीज़ें जो है यहाँ पे क्लियर नहीं है। तो ये थोड़ा सा एक चीज़ हो जाता है। अब गेमिंग में आपने बहुत सारे डाउज और ये सब देखे होंगे। फ़ायदा क्या है डाउज का, यहाँ पे आप एक चीज़ अंडरस्टैंड करो, डाउज ऐसी चीज़ है यार, देखो क्रिप्टो में ना यहाँ पे आपके पास डिग्री कौन सी है, ये क्या है, वो क्या है, वो थोड़ा कम देखा जाता है। तो अगर आप एक dao के अंदर काम कर रहे हो, चाहे आप जैसे फॉर एग्जांपल यूनिस्वैप के अंदर प्रपोजल दे के काम कर रहे हो या ऐसा कुछ भी है, तो वहाँ पे डज not matter कि आपकी डिग्री कौन सी है। तो लिटरली अगर हम पूरा डाओ बेस्ड सिस्टम करें तो मेरे मेरा फ्रेंड है हर्ष, उससे बात की थी तो उसने एक बहुत अच्छा मुझे एक मैसेज लिख के भेजा था। उसने बोला था कि किसी ने ट्वीट किया था Twitter पे, अब I don't know who that tweet was, who did that tweet. वहाँ पे वो ट्वीट में लिखा हुआ था, imagine on Monday you are working for Google, Tuesday for Facebook, Wednesday for Apple, Thursday for Microsoft, Friday for Nvidia. Is it possible? Yes, in a DAO it is possible, क्योंकि डाओ के ऐसे बहुत सारे जो है लिमिटेशंस नहीं होते कि हमारे यहाँ काम करो, इतने से इतना काम करो, यहाँ आओ वहाँ जाओ, क्योंकि डाओ है, क्रिप्टो है, ब्लॉकचेन है, हंड्रेड परसेंट यहाँ पे चीज़ें जो है रिमोट होती हैं। अब हंड्रेड परसेंट का मेरा मतलब ये है कि ऐसा नहीं है कि ऑफिसेज नहीं है, लोग ऑफिस जाके काम नहीं करते, ऑफकोर्स करते हैं, अब बट यहाँ पे रिमोट वर्क का जो ओपननेस है लोगों का, अगर आपके पास स्किल है, आपके पास टैलेंट है, आप उनको बता सकते हो कि आपके पास ये टैलेंट है, जो कि एक डाओ में बताना बहुत ईजी है, क्योंकि आप बस गिटहब पे जाके प्रपोजल शेयर कर सकते हो, उनके जहाँ पे जो जिस भी डाओ के आप पार्ट हो वहाँ पे बहुत ईजीली प्रपोजल सबमिट हो जाते हैं, आपकी बात बहुत आराम से सुनी जा सकती है। तो it does not matter कि आपके पास डिग्री है, अगर आप पॉइंट अच्छे रख रहे हो, अगर आप स्मार्ट uh, चीज़ें लेकर आ रहे हो उस डाओ के लिए एंड चीज़ें सजेस्ट कर रहे हो, you have a better chance यहाँ पे then having a degree. तो यहाँ पे जॉब अपॉर्चुनिटीज़ और बहुत सारी चीज़ें जो है डाओज के थ्रू ओपन हो जाती हैं, जिसमें रिमोट वर्क और बहुत सारे इंटरेस्टिंग तरीके आ सकते हैं काम करने के than as oppose to traditional job structures. तो ये डेफिनेटली I think ये एक ऐसी चीज़ है जो आपको एक्सप्लोर करना चाहिए। आपको बेसिकली गूगल पे जाना है और लिखना है DAO jobs in various DAOs, what are the DAOs, अलग अलग तरह के डाओज देख लो, उनके देख लो, उनके वहाँ पे करियर्स में क्या अवेलेबल है। बट काफ़ी इंटरेस्टिंग ये चीज़ यहाँ पे है and and I one hundred percent think कि अगर आपको ब्लॉकचेन साइड पे करियर का सोच रहे हो तो this is this is amazing and आप यहाँ पे पैसा भी बहुत अच्छा बना सकते हो, आपके आइडियाज़ भी सुने जाएंगे एक तरह से अगर वैसे देखा जाए तो, एज वेल एज यहाँ पे आप एक ऐसी ज, ऐसे ऐसे इंडस्ट्री में हो गए या ऐसे ऐसे सर्कल में हो गए जहाँ पे आप, जैसा कि मैंने बताया, लाइक आपकी चमड़ी का कलर क्या है डज not matter, आपकी हाइट क्या है, बाल कौन से कलर के हैं, कौन से कंट्री के हो, डज not matter, right. तो crypto is truly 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 decentralised and अगर अच्छे से अपन काम कर पाएँ क्रिप्टो इंडस्ट्री में तो बहुत ही अच्छी और बहुत ही ज़्यादा एक्सेप्टिंग इंडस्ट्री है blockchain industry. So definitely explore करें और मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको ये डाओज वाला कॉन्सेप्ट और डाओज में जॉब करने वाला कॉन्सेप्ट जो है कैसा लगा है। आज का जो पासवर्ड है गाइस, आज का पासवर्ड अपन रखते हैं web three and N F Ts, तो ये आप नीचे मुझे कमेंट करके बता सकते हो। एंड एज ऑलवेज अपना टेलीग्राम जो है डिस्क्रिप्शन पिन कमेंट से लिंक है, वो ज्वाइन करना मत भूलिएगा। एज वेल एज जो है आपको ओवरऑल जो हमारा डेली मॉर्निंग वाला न्यूज़लेटर आता है वो भी आप यहाँ पुश करना मत भूलना, ज़रूर चेकआउट करें उसको भी। एंड that is it, ये है मेन चीज़ें आज के वीडियो uh, की। मैं आप लोगों को गाइज अगले वीडियो में मिलूँगा एंड तब तक के लिए बाय बाय।